हेलो नमस्कार जी आप सभी का यूटूब चैनल एजुकेशन नोलिष्टी पे आर्दिक स्वागत करता हूं जी हाँ इस वक्त की बहुत बड़ी गबरारिया आप सभी के लिए आपको बता दें हरियाना CET exam results को लेकर बहुत बड़ी को उष्णा की गई है रात को जी हाँ आपको बता दें हरियाना सरकार ने गुरूप सी बरती के लिए common eligibility test पांच और छे नॉम्बर को लिया गया था जिसका results का you are बेजबरी सिंज जार कर रहे हैं लागातार न्यूजबे प्रो में कटिंग परकासित की जारी कि result आपका आज गोशित होगा आज गोशित होगा लेकिन results का कोई अता पता नहीं था वही मैंने आपको सुबह बताए था कि जी हाँ आज आपका result आ सकता है आज 8 जनवरी हो चुकी है और 9 जनवरी दोनों dates के बीच में आपका results जारी किया जाए करें कि आप सुझिक साथ सेर कर रहे हैं आपको बता दें आज 8 जनवरी है और अभी अभी ताज जानकारी के मताबित आज आपका result जारी नहीं किया जाएगा आप रात भर आराम से रह सकते हैं यानि कि आप चिंता नए करें रजल्ट आपका आज जारी नहीं किया जाएग इस वक्त की बहुत बड़ी गबर आप सरी साथ सेड़ कर रहे हैं आपका जो रजल्ट है कल यानि की 9 जनवरी 2023 को 9 बज़ के बाद जी हाँ, 9 बज़े के बाद यानि की रातरी 9 बज़े के बाद कभी भी जारी किया जा सकता है लेकिन आज आपका रजल्ट जारी नहीं किया जाएगा National Testing Agency अरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन को रजल्ट आज नहीं सोप रही है वहीं मैं आपको बता दू रजल्ट आपका कल सुपेगा यानि कि कल आपका दिन में रजल्ट्स अनैशनल टेस्टिंग अजनसी अरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन को सोपेगी रजल्ट्स सोपने के बाद रजल्ट्स आपका अरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन रात को 9 बज़े के बाद अपनी official site पे डालेगा वहाँ पे आप अपने registration नमबर और password डाल करके जिसमे date of birth डालेंगे अपना check out कर पाएंगे वही मैं आपको बता दूँ 5 नमबर का अभी भी सन से बना हुआ है कि 5 नमबर किन किन को दिये जाएंगे तो बाई जिनके परिवार में नोकरी नहीं है 1,8,000 से जादा income उनकी अगर verified है तो नोकरी नहीं भी है तो भी 5 नहीं दिये जाएंगे यानि कि 1,8,000 तक के जितने भी अरियाना सरकार ने verified किये हैं उन सभी को ही यहाँ पे 5 नहीं दिये जाएंगे वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें